Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है सपना कुशवाहा। आज का हमारा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेख we want a digital India just not the one we are living in के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के प्रौद्योगिकी खंड से जुड़ा है। तो चलिए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। जैसे जैसे दुनिया डिजिटलीकरण के क्षेत्र में आगे बढ़ रही है, साइबर हमलों का खतरा भी बढ़ता जा रहा है और भारत भी इससे अछूता नहीं है। अमेरिकी कंपनी रिसिक्योरिटी का कहना है कि भारतीयों के निजी डेटा डार्क वेब पर उपलब्ध है। खबरों की भीड़ में इसे नजरअंदाज करना आसान होता, लेकिन डेटा के आकार और संवेदनशीलता ने तुरंत इस ओर सबका ध्यान आकर्षित किया। इस डेटा सेट का विक्रेता 55% भारतीय आबादी की सत्यापन योग्य संवेदनशील सूचना प्रदान करने का दावा कर रहा है। इन सूचनाओं में लोगों के नाम, phone number, Aadhaar number, passport number और पता जैसी व्यक्तिगत पहचान योग्य जानकारी शामिल थी। मात्र अस्सी हजार अमेरिकी डॉलर पर इस डेटा की बिक्री की जा रही थी। हाल ही में दिल्ली पुलिस ने 18 दिसंबर को इस मामले में चार लोगों को गिरफ्तार किया। लेकिन सवाल ये है कि इतनी बड़ी लापरवाही हुई कैसे? इस घटना ने ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि साइबर हमलों के प्रति भारत आखिर कितना संवेदनशील है। दरअसल भारत में इंटरनेट उपयोगकर्ताओं की एक बड़ी और बढ़ती आबादी पाई जाती है। वर्ष 2022 में भारत की बावन प्रतिशत से अधिक आबादी यानी लगभग सात सौ उनसठ मिलियन लोग माह में कम से कम एक बार इंटरनेट का उपयोग कर रहे थे। वर्ष 2025 तक यह संख्या बढ़कर 900 मिलियन होने की उम्मीद की जा रही है। चीन के बाद भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ऑनलाइन बाजार है। भारत में तेजी से डिजिटल अर्थव्यवस्था का विकास हुआ, जिससे धीरे-धीरे स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, वित्त, खुदरा और कृषि जैसे क्षेत्र में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एवं सेवाओं पर लोगों की निर्भरता बढ़ती जा रही है। ऐसे में सख्त साइबर सुरक्षा नीति वर्तमान समय की जरूरत बन गई है। भारत की साइबर सुरक्षा नीति पुरानी पड़ चुकी है। अपर्याप्त साइबर सुरक्षा अवसंरचना, नीतियां और जागरूकता हैकर्स के लिए सिस्टम में अंतराल एवं कमजोरियों का लाभ उठाना आसान बनाती है। यही कारण है कि भारत को राज्य प्रायोजित और गैर राज्य अभिकर्ताओं की ओर से परिष्कृत एवं नियमित रूप से साइबर खतरों का सामना करना पड़ता है, जो कि भारत की रणनीतिक, आर्थिक एवं राष्ट्रीय हित को निशाना बनाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि भारत पर साइबर हमलों से उत्पन्न चुनौतियां कौन सी हैं? साइबर हमले कई प्रकार की चुनौतियों को जन्म देते हैं। भारत की आवश्यक सेवाओं से संबंधित महत्वपूर्ण अवसंरचनाएं जैसे कि पावर ग्रिड परिवहन प्रणालियां एवं संचार नेटवर्क साइबर हमलों के प्रति संवेदनशील हैं। इन प्रणालियों पर किए गए किसी भी तरह के साइबर हमले आवश्यक सेवाओं को बाधित कर सकते हैं और सार्वजनिक संरक्षा एवं राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में डाल सकते हैं, जैसा कि अक्टूबर 2019 में कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर साइबर हमले का प्रयास किया गया था, जिससे पूरा सिस्टम प्रभावित होते होते बचा था। इसके अलावा भारत में वित्तीय क्षेत्र को उन साइबर अपराधियों की ओर से साइबर हमलों के उच्च जोखिम का सामना करना पड़ता है जो चोरी या जबरन वसूली से लाभ कमाना चाहते हैं। बैंकों, वित्तीय संस्थाओं और ऑनलाइन भुगतान प्रणालियों पर साइबर हमलों से वित्तीय हानि, पहचान की चोरी और वित्तीय प्रणाली के प्रति भरोसे की कमी जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। गौरतलब है कि मार्च 2020 में सिटी यूनियन बैंक के स्विफ्ट सिस्टम पर एक मैलवेयर हमले के कारण 2 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अनधिकृत लेन देन हुआ था। ऐसे साइबर हमलों से देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो सकती है। इसके अतिरिक्त जैसे जैसे भारत डिजिटल अर्थव्यवस्था की ओर आगे बढ़ रहा है, ऑनलाइन संग्रहित व्यक्तिगत एवं सरकारी डेटा की मात्रा भी बढ़ रही है। इससे डेटा उल्लंघनों का खतरा भी बढ़ गया है, क्योंकि Cyber Security में जरा सी चूक होते ही हैकर्स संवेदनशील जानकारी तक पहुंच बनाते हैं और उसे लीक करते हैं। डेटा उल्लंघन से व्यक्तियों और संगठनों की गोपनीयता एवं सुरक्षा के लिए गंभीर परिणाम उत्पन्न हो सकते हैं। ऐसा ही एक हादसा मई 2021 में हुआ था, जब कैट यानी कॉमन एडमिशन टेस्ट 2020 के एक लाख नब्बे हजार उम्मीदवारों की व्यक्तिगत पहचान योग्य जानकारी एवं परीक्षा परिणाम को लीक कर दिया गया और साइबर क्राइम फोरम पर बिक्री के लिए उपलब्ध करा दिया गया था। साथ ही साथ साइबर हमलों के द्वारा साइबर जासूसी भी की जाती है। बता दें कि साइबर जासूसी अन्य देशों या संस्थाओं की जासूसी करने या उनके हितों को नुकसान पहुंचाने के लिए साइबर हमलों का उपयोग करने की प्रक्रिया है। अन्य देशों की तरह भारत भी साइबर जासूसी गतिविधियों के निशाने पर है, जिससे गोपनीय जानकारी के चोरी होने का खतरा बना रहता है। इस तरह के हमले भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा, विदेश नीति और आर्थिक विकास को प्रभावित कर सकते हैं। साइबर हमलों से जुड़ी ऐसी ही एक और चुनौती है एडवांस्ड परसिस्टेंट थ्रेट्स यानी एपीटीएस। एपीटीएस ऐसे जटिल एवं दीर्घकालिक साइबर हमले हैं जो आमतौर पर संसाधन संपन्न और कुशल समूहों द्वारा किए अंजाम दिए जाते हैं। ये हमले लक्ष्य के नेटवर्क में घुसपैठ करने और लंबे समय तक छिपे रहने के लिए डिजाइन किए गए होते हैं, जिससे उन्हें डेटा चोरी करने या हेरफेर करने या क्षति पहुंचाने का अवसर मिलता है। एपीटीज का पता लगाना और उनका मुकाबला करना कठिन होता है, क्योंकि वे सुरक्षा उपायों से बचने के लिए उन्नत तकनीकों और उपकरणों का उपयोग करते हैं। उदाहरण के तौर पर फरवरी 2021 में रेड इको नामक साइबर सुरक्षा फर्म ने खुलासा किया कि चीन से जुड़े एपीटी समूह ने भारत के बिजली क्षेत्र में 10 संस्थाओं को मैलवेयर से निशाना बनाया था, जो संभावित रूप से भारत में पावर आउटेज का कारण बन सकते थे। इसके अलावा आपूर्ति श्रृंखला संबंधी भेद्यताएं उन सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर घटकों में मौजूद कमजोरियों को संदर्भित करती हैं, जिनका उपयोग सरकार और व्यवसायों द्वारा अपने संचालन के लिए किया जाता है। साइबर हमलावर इन घटकों पर निर्भर सिस्टम और सेवाओं को प्रभावित करने के लिए इन कमजोरियों का फायदा उठा सकते हैं और व्यापक क्षति पहुंचा सकते हैं, जैसे कि दिसंबर 2020 में नेटवर्क प्रबंधन उपकरण प्रदान करने वाली अमेरिका अवस्थित सॉफ्टवेयर कंपनी सोलर विंड्स पर एक वैश्विक साइबर हमले ने कई भारतीय संगठनों को प्रभावित किया, जिनमें राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड आदि शामिल थे। हालांकि साइबर हमलों ने कई तरह की चुनौतियां खड़ी की हैं, लेकिन इनसे सुरक्षा करने के लिए भारत भी कई नई पहलों पर काम कर रहा है। आइए जानते हैं कि भारत ने साइबर सुरक्षा को लेकर कौन सी प्रमुख पहलें शुरू की हैं। भारत सरकार द्वारा जारी की गई सबसे महत्वपूर्ण पहल है राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति। इस नीति का लक्ष्य नागरिकों, व्यवसायों और सरकार के लिए एक सुरक्षित साइबर स्पेस का निर्माण करना है। यह साइबर स्पेस सूचना एवं अवसंरचना की रक्षा करने, साइबर हमलों को रोकने एवं जवाबी कार्रवाई के लिए क्षमताओं का निर्माण करने और संस्थागत संरचनाओं, व्यक्तियों, प्रक्रियाओं एवं प्रौद्योगिकी के समन्वित प्रयासों के माध्यम से क्षति को न्यूनतम करने के लिए विभिन्न उद्देश्यों एवं रणनीतियों की रूपरेखा तैयार करता है। इसके अलावा भारत सरकार ने वर्ष 2018 में साइबर सुरक्षित भारत के नाम से भी एक पहल शुरू की थी। यह पहल साइबर अपराधों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सभी सरकारी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों एवं अग्रिम पंक्ति के आईटी कर्मचारियों के लिए सुरक्षा उपाय का सृजन करने के लिए शुरू की गई थी। इसके अलावा भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र की स्थापना कानून प्रवर्तन एजेंसियों को व्यापक एवं समन्वित तरीके से साइबर अपराधों से निपटने के लिए एक रूपरेखा एवं पारितंत्र प्रदान करने के लिए की गई थी। इसके अतिरिक्त साइबर स्वच्छता केंद्र भारत में बॉटनेट संक्रमणों का पता लगाकर एक सुरक्षित साइबर स्पेस का निर्माण करने और आगे के संक्रमण को रोकने के लिए अंतिम उपयोगकर्ताओं को सूचित करने तथा बॉटनेट शोधन एवं सुरक्षा प्रणालियों को सक्षम करने के लिए वर्ष 2017 में लॉन्च किया गया था। इसके अलावा रक्षा क्षेत्र में साइबर हमलों से सुरक्षा के लिए रक्षा साइबर एजेंसी की स्थापना की गई है। यह एजेंसी भारतीय सशस्त्र बलों की एक त्रिसेवा कमान है, जो साइबर सुरक्षा खतरों से निपटने के लिए जिम्मेदार है। इसमें विभिन्न साइबर थ्रेट एक्टर्स के विरुद्ध हैकिंग, सर्वेलेंस, डेटा रिकवरी, एन्क्रिप्शन और जवाबी कार्यवाही जैसे साइबर ऑपरेशन संचालित करने की क्षमता है। तो चलिए अब देखते हैं आगे की राह। भारत को व्यापक और अद्यतन कानून बनाने की आवश्यकता है, जो साइबर सुरक्षा के सभी पहलुओं जैसे साइबर आतंकवाद, साइबर युद्ध, साइबर जासूसी और साइबर धोखाधड़ी को दायरे में ले। इसके अलावा मौजूद विधिक ढांचे को सुदृढ़ करना भी जरूरी है। इसके लिए मौजूद अधिनियमों में भी समय-समय पर संशोधन करते रहना चाहिए, जैसे कि सूचना प्रौद्योगिकी आईटी अधिनियम 2000 साइबर अपराधों को नियंत्रित करने वाला भारत का प्राथमिक कानून है, जिसे नई चुनौतियों और खतरों से निपटने के लिए कई बार संशोधित किया गया है। हालांकि आईटी अधिनियम में अभी भी कुछ कमियां और सीमाएं मौजूद हैं, जैसे विभिन्न साइबर अपराधों के लिए स्पष्ट परिभाषाओं, प्रक्रियाओं एवं दंडों की कमी और साइबर अपराधियों की निम्न दोष सिद्धि दर। ये सभी कमियां साइबर सुरक्षा रणनीति में चुनौतियां खड़ी करती हैं। इसके अलावा साइबर सुरक्षा परिदृश्य में सुधार के लिए भारत में कई पहलें और नीतियां अपनाई गई हैं, जैसे राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा नीति, साइबर सेल एवं साइबर अपराध जांच इकाइयां, साइबर क्राइम रिपोर्टिंग प्लेटफॉर्म और क्षमता निर्माण एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम भारत में साइबर सुरक्षा से जुड़ी प्रमुख नीतियां हैं। हालांकि ये प्रयास अभी भी अपर्याप्त और खंडित हैं, क्योंकि भारत को तकनीकी कर्मचारियों, साइबर फॉरेंसिक सुविधाओं, साइबर सुरक्षा मानकों और विभिन्न हितधारकों के बीच समन्वय की कमी का सामना करना पड़ रहा है। भारत को अपने मानव एवं तकनीकी संसाधनों को विकसित करने, साइबर सुरक्षा के उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने, सर्वोत्तम अभ्यासों एवं मानकों को अपनाने और विभिन्न एजेंसियों एवं क्षेत्रों के बीच सहयोग एवं सूचना साझेदारी को बढ़ावा देने में अधिक निवेश करने की आवश्यकता है। इसके लिए भारत को सरकारी और निजी क्षेत्र के प्रतिभागियों के साथ एक साइबर सुरक्षा बोर्ड की स्थापना करनी चाहिए, जिसके पास किसी महत्वपूर्ण साइबर घटना के बाद उसका विश्लेषण करने और साइबर सुरक्षा में सुधार के लिए ठोस अनुशंसाएं करने के लिए बैठक करने का अधिकार हो। साथ ही साथ एक जीरो ट्रस्ट आर्किटेक्चर अपनाया जाए और साइबर सुरक्षा संबंधी भेद्यताओं एवं घटनाओं पर प्रतिक्रिया देने के लिए एक मानकीकृत प्लेबुक को अनिवार्य किया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त भारत को साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का विस्तार करना चाहिए, क्योंकि भारत अकेला देश नहीं है जो साइबर सुरक्षा की चुनौतियों का सामना कर रहा है, क्योंकि साइबर हमले राष्ट्रीय सीमाओं तक सीमित नहीं हैं और पूरे वैश्विक समुदाय को प्रभावित कर रहे हैं। इसलिए भारत को अन्य देशों और संयुक्त राष्ट्र, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, इंटरपोल एवं साइबर विशेषज्ञता पर वैश्विक मंच जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ और अधिक संलग्न होने की जरूरत है, ताकि सर्वोत्तम अभ्यासों के लेन देन, खुफिया सूचनाओं की साझेदारी, साइबर कानूनों एवं मानकों के सामंजस्य और साइबर अन्वेषण एवं अभियोजन में सहयोग का लाभ प्राप्त हो सके। तो चलिए नोट करते हैं आज के सवाल को।
भारत पर साइबर हमलों से उत्पन्न प्रमुख चुनौतियों पर प्रकाश डालिए। सरकार साइबर हमलों से उत्पन्न जोखिमों को कम करने के लिए किस प्रकार प्रभावी रणनीति का निर्माण कर सकती है? तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में किसी और टॉपिक के साथ। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा।